के सभी अध्यापक साथियों का DK Gupta यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं आपका योगेश सर। आपको पता है कई सारे लेक्चर्स मैं आपके लिए यहां पर चैनल पर रन कर रहा हूं। आपको पता है यूपी टेट के लिए, स्टेट टीईटी के लिए मैं आपको बाल विकास करवा रहा हूं। तो बहुत सारे स्टूडेंट वहां पर ये कमेंट्स करके पूछते हैं कि सर या क्या क्या ये सी टेट के लिए भी है, सर क्या ये एमपी टेट के लिए भी है। तो मैं यहां पर आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं। शुरुआत में ही जब मैंने आपको यूपी टेट के लिए सीडीपी कराना स्टार्ट किया था तो वहां पर मैंने आपको कुछ टॉपिक्स बताए थे। सीडीपी में सारे टॉपिक्स मैंने आपको बता दिए थे कि सीडीपी में कौन कौन से ऐसे टॉपिक हैं जो केवल यूपी टेट में आते हैं और सीटेट में वो टॉपिक नहीं आते हैं। अब यहां पर सीटेट एग्जामिनेशन की जो डेट है वो डिसाइड हो चुकी है। आपका 31 जो जनवरी है 2021 में एग्जाम होगा। अब यहां पर कई सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट होगा कि सर जो आप यूपी टेट के लिए सीडीपी करा रहे हैं तो उसको मतलब बीच में से बंद करेंगे, क्या होगा आगे? तो मैं आपको बता देता हूं। देखिए, यूपी टेट के लिए जो सीडीपी चल रही है वो बंद नहीं करी जाएगी। यूपी टेट के लिए जो सीडीपी की क्लास है वो आपकी डेली नौ बजे होती है, डेली नौ बजे होगी। और ऐसा नहीं है कि सी टेट की डेट आ चुकी है, यूपी टेट की नहीं आई है, तो आपको घबराना नहीं है। यूपी टेट की परीक्षा की तैयारी कर रहे जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए भी यही है कि नवंबर में हो सकता है आपका नोटिफिकेशन आए और सी टेट के अलावा यूपी टेट एग्जाम भी आपका जनवरी में हो सकता है, तो आसपास ही हो जाएगा, ज्यादा डिले नहीं होगा, बिल्कुल भी कुछ चिंता करने की कोई बात नहीं है। अब यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट होता है कि उनको पता ही नहीं है कि सी टेट में कौन सा सीडीपी से टॉपिक आता है, यूपी टेट में कौन सा आता है। और बहुत सारे टीचर्स, बहुत सारे स्टूडेंट गलती ये करते हैं कि जैसे ही वहां पर दिया है अधिगम, अब उन्होंने अधिगम पढ़ लिया, उसको पूरा नहीं पढ़ा, उनके समझ में आ गया कि जो अधिगम में चीजें यूपी टेट में आ रही हैं वही सी टेट में आएंगी। ऐसा नहीं होता है। अधिगम अगर टॉपिक का नाम दिया है तो अधिगम में मूल्यांकन या फिर विकास, बाल विकास में अधिगम किस तरह प्रभावित करता है, वो सारी चीजें अधिगम में कुछ टॉपिक अलग होते हैं सी टेट के लिए। अब यहां पर दिक्कत यही होती है कि जैसे पूरे एक टॉपिक का नाम पढ़ लिया, टॉपिक का नाम आपने देखा कि सी टेट में भी है, यूपी टेट में भी है, तो वहां पर आप समझ जाते हो कि सेम टू सेम हो गया। वो सेम टू सेम नहीं होता है। टॉपिक के अंदर भी कई सारी चीजें होती हैं जो यूपी टेट में अलग तरह से पूछी जाती हैं, सी टेट परीक्षा में अलग तरह से पूछी जाती हैं। तो यहां पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ सिलेबस। अब यहां पर तीन तरह के बच्चे होंगे, यहां पर चैनल पर तीन तरह के बच्चे होंगे। एक तो वो स्टूडेंट होंगे जिन्होंने अभी तक कोई भी सीडीपी की तैयारी नहीं करी है, एक वो स्टूडेंट होंगे जिन्होंने पहले सीडीपी पढ़ रखी है, एक वो स्टूडेंट होंगे जिन्होंने बाल विकास पहले पढ़ना शुरू किया लेकिन उनको पता लगा कि लॉकडाउन है, अभी कोई एग्जाम नहीं है, तो बीच में ही बंद कर दिया।
तो यहाँ पर उनके लिए भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सभी को हम यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि सीडीपी का सिलेबस सीटेट के लिए क्या-क्या है, ऐसे कौन-कौन से टॉपिक हैं जो सीडीपी से सीटेट में आते हैं। बहुत जल्द हमारा यूपी टेट का भी जो सीडीपी है वो कंप्लीट होगा, उसके बाद हम सीटेट परीक्षा के लिए भी सीडीपी स्टार्ट करेंगे। और ये बात आप जान लीजिए कि सीटेट परीक्षा से पहले भी मैं आपको सीडीपी करा दूंगा, है ना, तो उसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं आपको सीडीपी करा दूंगा विद प्रैक्टिस, प्रैक्टिस भी करा दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहां पर सीडीपी का सिलेबस जान लेते हैं, डिटेल में सिलेबस जान लेते हैं, कौन-कौन से टॉपिक आते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट जुड़ चुके हैं सभी को हेलो, सभी को गुड इवनिंग। वीडियो को लाइक कर दीजिए सब लोग, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने ग्रुप्स जो फ्रेंड वगैरह के जो व्हाट्सएप ग्रुप्स होते हैं उनमें वीडियो का लिंक है, शेयर कर दिया करिए। चलिए शुरुआत करते हैं, देख लेते हैं सीडीपी का सिलेबस। और सीडीपी के सिलेबस में सबसे पहला पोर्शन होता है आपका बाल विकास का, जो कि यूपी टेट में भी होता है। अब बाल विकास सी टेट में और यूपी टेट में दोनों में आ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि टॉपिक बिल्कुल सेम टू सेम होंगे, कुछ अलग होते हैं। यहां पर आप देखिए, बाल विकास का सबसे पहले तो विकास की अवधारणा पूछी जाती है। विकास की में वृद्धि का रोल होता है, तो वृद्धि विकास से कैसे अलग है वो सारी चीजें पूछी जाती हैं, और इसका अधिगम से कैसे संबंध है, विकास का अधिगम से कैसे संबंध है, तो वो अलग से चीज पूछी जाती है सीडीपी में। सीटेट परीक्षा में बाल विकास के सिद्धांतों को आप देखिए, बाल विकास के सिद्धांत सेम है। बाल विकास में आपको बाल विकास के सिद्धांत में भी कराऊंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। एकीकरण का सिद्धांत हो चाहे वो निरंतरता का सिद्धांत हो, सारी चीजें कराऊंगा। वंशानुक्रम एवं वातावरण वाला जो टॉपिक है वो सीटेट में भी पूछा जाता है, यूपी टेट में भी पूछा जाता है। तो वंशानुक्रम एवं वातावरण आपको पढ़ना है सीटेट के लिए। अब इनके अलावा जो मैं आज टॉपिक्स बता दूंगा, इनके अलावा भी अगर आपने कई टॉपिक्स पढ़ रखे हैं तो इनको आपको ज्यादा ध्यान नहीं देना है। और सबसे पहले इन जो टॉपिक्स को मैं बताऊंगा इनको ही आपको कवर करना है, है ना। यही टॉपिक्स ज्यादातर एग्जाम में आते हैं, इनके अलावा कोई टॉपिक नहीं आता है। चलिए, वंशानुक्रम और वातावरण वाला चैप्टर आता है, इसको बड़े ध्यान से पढ़ना होता है, जिसको हम एनवायरमेंटल एंड हेरिडिटी यानी कि इनहेरिटेंस कहते हैं। आगे देख लेते हैं, एक होता है समाजीकरण की प्रक्रिया। समाजीकरण की प्रक्रिया वाला चैप्टर एक अलग से चैप्टर है, थोड़ा सा काफी बड़ा चैप्टर है, और उसमें कई सारे मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं भी हैं। समाजीकरण किस तरह से बच्चे का होता है, कौन-कौन इस चीज को प्रभावित करता है, सारी चीजें पढ़ते हैं हम, है ना। तो समाजीकरण की प्रक्रिया में भी हम कई सारी चीजों को पढ़ते हैं। सीटेट में ये अलग से चैप्टर है, यूपी टेट में यहां से बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहां पर यूपी टेट परीक्षा की अगर बात करें तो सात से आठ मनोवैज्ञानिकों के बारे में हमें पढ़ना होता है, लेकिन सीटेट में ऐसा नहीं है। केवल तीन मनोवैज्ञानिकों के बारे में हम पढ़ते हैं, जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास, लॉरेंस कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की। तीन मनोवैज्ञानिकों के बारे में हम पढ़ते हैं, जीन पियाजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की। सीटेट परीक्षा में इन तीनों ही मनोवैज्ञानिकों से प्रश्न आते हैं, इनके अलावा कोई प्रश्न नहीं आता है। तो इनके बारे में बड़े विस्तार से चर्चा करेंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। एग्जाम से पहले भी मैं आपका ये सिलेबस करवा दूंगा। और यहां पर बाल केंद्रित एवं प्रगतिशील शिक्षा एक अलग से टॉपिक है, ये भी आपका सीटेट में पूछा जाता है, इसका भी अच्छा खासा वेटेज रहता है। बाल केंद्रित एवं प्रगतिशील शिक्षा में सारी चीजें पूछी जाती हैं कि पूरे विश्व में इसको, इसके जनक कौन कहे जाते हैं, इंडिया में ये कैसे आया, इंडिया में इसके जनक कौन हैं, कई सारे मनोवैज्ञानिक हैं, उनकी परिभाषाएं हैं। उन मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाओं के अलावा और भी कई सारी चीजें हैं, जैसे मनोवैज्ञानिकों के कुछ सिद्धांत और इनकी बुक्स, कुछ बुक्स के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, मनोवैज्ञानिकों की बुक्स के बारे में उसकी एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक की कुछ कुछ बुक्स हैं, उन बुक्स के बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, है ना। चलिए आगे को जो चैप्टर, चैप्टर पूछा जाता है, एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है बुद्धि निर्माण। जो बुद्धि वाला चैप्टर है और बहुआयामी बुद्धि, इसमें भी कई सारे अलग अलग सिद्धांत हैं, चार से पांच, इससे भी ज्यादा है, छह से सात मनोवैज्ञानिक हैं और इन्होंने उसमें बताया है कि बुद्धि क्या होती है, अलग अलग सबने बताया है, इसके अलग अलग कारक बताए हैं, इसको प्रभावित कौन करता है, कैसे होता है, सारी चीजें बताई हैं। तो बुद्धि निर्माण एवं बहुआयामी बुद्धि वाला चैप्टर, ये चैप्टर सीटेट में ही पूछा जाता है। आगे देख लेते हैं दोस्तों, भाषा एवं विचार, छोटा सा चैप्टर है। वो बच्चों की जो भाषा है वो कैसी होनी चाहिए, किस तरह से उनका विचार होना चाहिए, वो सारी चीजें आती हैं। समाज निर्माण में लिंग तथा इसकी भूमिका, जो समाज निर्माण में जो लिंग क्या इसकी भूमिका है, वो सारी चीजें पूछी जाती हैं। एक छोटा सा चैप्टर है, अलग से चैप्टर है, इसको भी करेंगे। व्यक्तिगत भिन्नता, इंडिविजुअल इंडिफरेंस, तो ये चैप्टर भी अलग से है इंडिविजुअल इंडिफरेंस का। सीटेट में इसका वेटेज ज्यादा है और अच्छे खासे दो तीन प्रश्न इससे पूछे जाते हैं। तो यहां पर ये इस बाल विकास का एक अगला चैप्टर है, अधिगम का मूल्यांकन। किस तरह से हम अधिगम का मूल्यांकन करते हैं, अधिगम के लिए मूल्यांकन करते हैं, दोनों चीजें अलग अलग हैं। तो इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं कि अधिगम का मूल्यांकन क्या होता है, अधिगम के लिए मूल्यांकन क्या होता है, है ना। तो बच्चे को पढ़ाने से पहले, बच्चे को पढ़ाने के बाद उसका मूल्यांकन कैसे करते हैं, उन सारी चीजों पर हम डिस्कस करेंगे। इसके हम इस, इसमें हम मूल्यांकन को भी डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, है ना। तो ये भी चैप्टर आता है आपका सीडीपी में। इसके अलावा उपलब्धियों का मूल्यांकन एवं प्रश्नों का निर्माण, किस किस तरह के प्रश्न होते हैं, किस किस तरह के प्रश्न जो आपके एक बुक में होते हैं, कितने टाइप के होते हैं और प्रश्न निर्माण क्या है, इसके लिए आपसे पूछी जाता है। और ये आपका चैप्टर है, है ना। तो बाल विकास में आप देख सकते हैं टोटल बारह चैप्टर आपके हो चुके हैं, ये बारह चैप्टर पूछे जाते हैं। इसके अलावा एक अलग से बड़ा टॉपिक है समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा वाला जो टॉपिक है वो आपका यूपी टेट में भी पूछा जाता है और सी टेट में भी पूछा जाता है। तो लगभग सेम होता है, ज्यादा अंतर नहीं होता है। तो यहां पर सबसे है कि विविध पृष्ठभूमि के बालकों की पहचान, किस किस पृष्ठभूमि के बालक होते हैं, किस किस तरह के बालक होते हैं, उनकी पहचान, शारीरिक रूप से विकलांग हैं, मानसिक रूप से हैं, अधिगम अशक्तता वाले बालक हैं तो उनकी पहचान। तो कई प्रकार के बालकों के बारे में हम इसमें पढ़ते हैं, क्या उनमें समस्याएं हैं उनके बारे में जानते हैं, क्या अशक्तताएं हैं उनके बारे में जानते हैं। और बालकों के प्रकार में हम पढ़ते हैं जैसे प्रतिभाशाली बालक, तो प्रतिभाशाली बालकों का एक चैप्टर अलग से है, उसके बारे में हम पढ़ते हैं।
सृजनात्मक बालक जो क्रिएटिव चाइल्ड होते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। विशिष्ट बालक होते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। जैसे मंद बुद्धि बालक हो गया तो मंद बुद्धि बालक के बारे में भी हम इसमें पढ़ते हैं। तो लगभग एक से लगभग इस प्रतिभाशाली, सृजनात्मक और विशिष्ट बालक, इससे ही दो से तीन प्रश्न आ जाते हैं, है ना। तो समावेशी शिक्षा में हम ये पढ़ते हैं। आगे देख लेते हैं अधिगम और शिक्षा शास्त्र। शिक्षा शास्त्र और अधिगम में क्या पढ़ते हैं हम? जैसे बच्चों का चिंतन कैसा होता है, कैसे वो सीखते हैं, कैसे वो सोचते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं। शिक्षण की जो अधिगम प्रक्रिया है उसके बारे में पढ़ते हैं। बच्चा एक समस्या समाधानकर्ता के रूप में होता है। बच्चा क्या है? एक समस्या समाधानकर्ता के रूप में होता है, उसके बारे में पढ़ते हैं। बच्चा एक वैज्ञानिक के रूप में भी होता है, उसके बारे में पढ़ते हैं, है ना। यहाँ पर कई सारे मनोवैज्ञानिक फिर दोबारा से लौट के आएंगे, जीन पियाजे वगैरह हैं वो फिर दोबारा से लौट के आएंगे। संज्ञान, जैसे कॉग्निशन, जब आप चीजें संज्ञान में लेते हो ना तो इसका एक अलग से चैप्टर है इसमें। इसके अलावा संवेग, जो आपके इमोशंस होते हैं, क्रोध, भय, प्रेम, घृणा, ईर्ष्या, इसके जो चैप्टर है वो एक अलग से चैप्टर है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। अभिप्रेरणा, मोटिवेशन के बारे में पढ़ेंगे और इसका लर्निंग से क्या संबंध है इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा एनसीएफ 2005, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 के बारे में पढ़ते हैं। इसके अलावा एक और है जैसे आरटीई, राइट टू एजुकेशन जो एक्ट है उसके बारे में भी हम पढ़ते हैं। तो ये जो आप चैप्टर देख रहे हैं इनमें कुछ टारगेट कंटेंट है। जैसे आप चैप्टर देख रहे हैं, आपने चैप्टर देखा, इसमें कुछ टारगेट कंटेंट है, जैसे मान लीजिए संज्ञान है या फिर अभिप्रेरणा है, जैसे बुद्धि वाला चैप्टर है तो बुद्धि वाले चैप्टर में कुछ टारगेट कंटेंट है जिसको पढ़ना होता है आपको सीटेट के लिए। और जैसे ऐसे मान लीजिए कि बुद्धि वाला चैप्टर है, आप यूपी टेट के लिए पढ़ रहे हो तो उसमें आधा पढ़ना है, सी टेट के लिए पढ़ने पढ़ रहे हो तो उसका तीन गुना पढ़ना है। तो ऐसे कुछ चीजें होती हैं, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि यूपी टेट के लिए सी टेट के लिए सारी चीजें एक साथ चल रही हैं, ऐसा नहीं होता है, है ना। जो टॉप जो राइटर्स होते हैं उनकी बुक्स उठा के देखिए, क्योंकि ज़्यादातर जो टीचर्स होते हैं, चाहे वो यूट्यूब पर हो चाहे वो ऑफलाइन हो, ज़्यादातर जो टीचर्स होते हैं उनको एक्सपीरियंस रहता है सबसे पहले तो एग्जाम देने का, उन्हें एग्जाम दिए हैं, उनको पता है कौन कौन से टॉपिक आते हैं। लेकिन कुछ कुछ साल बाद क्या होता है, दो तीन साल बाद क्या है, नए टॉपिक्स आ जाते हैं, टॉपिक चेंज हो जाते हैं, वो आपको जो बड़े बड़े राइटर हैं उनकी बुक्स में दिखेंगे, है ना। तो वहां पर आप देखते रहिए कि कौन कौन से टॉपिक आते हैं, कौन कौन से टॉपिक नहीं आते हैं। हर एक स्टूडेंट मान लीजिए जो भी सीटेट परीक्षा की तैयारी कर रहा है या फिर यूपी टेट परीक्षा की तैयारी कर रहा है, उसको सीडीपी के एक एक टॉपिक रटे होने चाहिए, अपने मुंह जुबानी वो तुरंत बोल दे कि ये ये टॉपिक्स आते हैं, है ना। क्योंकि ये आपको सिलेबस भी सबसे पहले याद होना चाहिए कि ये आप मेरा सिलेबस है सीटेट के लिए, उसके बाद ही तो उसका अंदर का आप याद करोगे, है ना। हर एक टॉपिक को, हर एक चैप्टर को जब हम पढ़ते हैं उसका कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में होना चाहिए। जैसे मैं बोलूं कि बुद्धि क्या है तो बुद्धि आपको पता होनी चाहिए, संज्ञान क्या है आपको पता होनी चाहिए, संवेग क्या है, तो एग्जैक्ट संवेग आपको समझ में आना चाहिए कि ये है क्या, है ना। संवेग आपको समझ में आ जाएगा ये है क्या, तब थोड़ी सी आसानी होती है उसको समझने में। अच्छा, ये मैं क्यों कह रहा हूं, जैसे मान लीजिए आप प्रतिभाशाली बालक के बारे में पढ़ रहे हैं, प्रतिभाशाली बालक के बारे में पढ़ रहे हैं, आपको समझ में नहीं आया है, आपने चीज़ें कुछ रट ली हैं। प्रतिभाशाली बालक में कुछ मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं रट ली हैं, कितने इसके प्रकार होते हैं, उसका चिंतन कैसा होता है, आईक्यू कैसा होता है, आपने कुछ चार पांच चीज़ रट ली, लेकिन एग्जैक्ट आपके दिमाग में प्रतिभाशाली बालक की समझ विकसित नहीं हुई कि एग्जैक्ट होता क्या है, तो वहां पर आप दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि पेडागोजिकल क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे, पेडागोजिकल क्वेश्चन में वो घुमाने वाले होते हैं। अगर आपके कॉन्सेप्ट समझ में आया है तो आप करोगे, वरना उसको गलत कर आओगे, है ना। तो गलत नहीं करना है, हर एक टॉपिक को बड़े आराम से पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बड़े आराम से पढ़ेंगे, चाहे कोई सा भी टॉपिक हो। तो सभी जो टॉपिक्स हैं सबको पढ़ेंगे, आराम से करेंगे। अभी जो सीटेट परीक्षा है उसकी तिथि आई है, अभी इसके लिए लगभग तीन महीने का समय है आपके पास। तीन महीने से पहले ही मैं इसका कोर्स भी कराऊंगा, इसकी प्रैक्टिस भी कराऊंगा, है ना। तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइएगा, आराम से तैयारी करेंगे। और इस सिलेबस को बताना मेरे लिए इंपॉर्टेंट था, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो तैयारी शुरू करेंगे, तो जब आप तैयारी शुरू करोगे तो आपको सिलेबस एग्जैक्ट वही पता होना चाहिए। तो सिलेबस पता करके ही आपको अपनी पढ़ाई करनी है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको थोड़ा सा सिलेबस बताया है कि सीडीपी का क्या सिलेबस है। बहुत सारे स्टूडेंट्स तैयारी शुरू करेंगे, इस वजह से मैंने सोचा कि आपको सिलेबस बता दिया जाए ताकि आप लोग इसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सको। इससे बाहर कोई टॉपिक मत पढ़ना, और जो अच्छा राइटर है उसकी ही बुक पढ़ना। और इसके अलावा हम जो क्लासेस चलाएंगे वो आप देख सकते हैं। और जो स्टूडेंट यूपी टेट वगैरह की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मैंने ईवीएस करा रखी है, सीडीपी यूपी टेट के लिए चल रही है, दस ग्यारह लेक्चर उसमें हो चुके हैं। आने वाले एक महीने के अंदर उस, हम उसको खत्म करेंगे, उसके बाद हम सीडीपी सीटेट के लिए शुरू करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे कल शाम को नौ बजे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद एंड बाय टू ऑल।